हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? आई होप आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। तो आज अपन बात करते हैं DECEMBER MONTH का जो करंट banking अवेयरनेस, ठीक है। तो इससे पहले करंट banking अवेयरनेस में मैंने आपको अक्टूबर हो गया, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर, ठीक है, इन तीनों के बारे में वीडियो भी बना रखा है, वो वहाँ से देख लेना, क्योंकि उसमें मैंने एक्स्ट्रा चीज़ें बता रखी है। जैसे अभी इसके अंदर मैं एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स भी बता दूँगा कि हाँ ये ये है, मतलब मोस्टली आपको उनमें से वो सात आठ में से एक आपको SBI clerk mains में मिल जाएगी, ठीक है। और इनकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी, ये सारी की सारी है। और ये वाली में दिसंबर वाली में आपको क्या है थोड़ा सा टाइम लग सकता है, क्योंकि ये थोड़ा सा उसमें एरर टाइप में आ रहा है, ठीक है। तो अब देखो ये सारी, जैसे अभी मैं बता देता हूँ कि जैसे अभी जीएसटी का है, जीएसटी रेवेन्यू आ रखे हैं हर मंथ के, तो आपको इसके अंदर जैसे नवंबर सितंबर ये सारे आप एक साथ में याद रख लेना, आपको क्या है एक्चुअल डेटा याद रखना पड़ेगा, ठीक है। जैसे पूरा का पूरा है तो वो याद रख लेना, उससे क्या है कि आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा कि कोई भी, जैसे अभी क्वेश्चन जो बन सकता है ना वैसे कि कितना परसेंट इंक्रीज हो गया, जैसे अभी इसमें पंद्रह परसेंट इंक्रीज हो गया, ठीक है, तो कई बार सत्रह परसेंट इंक्रीज हो रहा है, वो क्या है पिछले साल से भी कंपेयर करके बता रहा है। तो इस टाइप से यदि क्वेश्चन बनना चाहे तो इसके अंदर बन सकता है। वैसे कभी ऐसे नॉर्मली सीधा नहीं पूछा जाता कि भाई नवंबर मंथ का जीएसटी रेवेन्यू बता दो, ठीक है, बट हाँ ये है कि अब ऐसे हो सकता है कि पीछे वाले मंथ का मतलब कंपेयर करके आपसे पूछ सकते हैं। इसके साथ साथ में देखो जैसे सेबी है, आपको डायरेक्ट कहना है, सेबी ने स्कोर प्लेटफॉर्म है, ठीक है। अब स्कोर्स में आपको क्या होता है कि जैसे वो फुल फॉर्म में एक आता है ना क्वेश्चन, ये होता है, इसको कहते हैं स्टेटिक banking एक तरह से। स्टेटिक banking के अंदर क्या होता है कि जैसे वो फुल फॉर्म्स आती है, ठीक है, और फुल फॉर्म्स में ऐसे नहीं पूछेगा स्कोर की फुल फॉर्म बताओ, वो कहेगा आर क्या रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो फिर यदि आपको फुल फॉर्म याद होगी पूरी की पूरी तो आप यहाँ पे लिख दोगे, नहीं तो फिर आपको आंसर नहीं आएगा, फिर वो वाली बात है, ठीक है। इसके अंदर क्या है, टाइमलाइन जो डेडलाइन है वो टाइम पहले चार दिसंबर थी तक थी, अब वो एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक की कर दी गई है, ठीक है। जैसे एल आई सी है, एल आई सी ने अभी क्या किया है, जीवन उत्सव, ठीक है, एक पॉलिसी, बस आपको याद रखना है इतना। अब जैसे ये अभी एग्जाम है यू आई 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 सी, तो उसके अंदर ये सारे इंपॉर्टेंट हो सकते हैं क्योंकि एल आई सी से रिलेटेड है, ठीक है। और एक इसके अंदर लाइन पड़ने वाली है वो ten percent of the sum paid, मतलब कि वो है। और उसके अंदर क्या है कि अब ये डेट है कि ये कहाँ से कितने साल तक के लिए है, ये प्लान किस किस के लिए, तो वो दे रखा है कि this plan is available for age starting from नब्बे डेज टू, ठीक है, सिक्सटी फाइव डेज। होता क्या है ना कि अपन याद नहीं करते हैं, बट ये देखो अभी अपने पास में चार मंथ की मैंने आपको शेयर कर दी है। अब आपको पता ही है कि भाई सात से आठ नंबर इसमें मिलने ही मिलने हैं। अब आपके ऊपर है कि आप याद करते हो कि नहीं करते हो।
ठीक है। अब जैसे मैं कुछ अपॉइंटमेंट्स बताता हूँ, इसके अंदर और भी हैं अभी, तो ये मैं बस अपॉइंटमेंट्स बता रहा हूँ कि आपको किसकी याद रखनी है। सेबी की अपॉइंटमेंट याद रखनी है, सेबी का भी न्यू जो ईडी बने हैं वो अपन को याद रखने हैं, ठीक है। अब से, सेबी राम मोहन, ठीक है। अब आपको सीधा सीधा इसका सिंपल सा याद रखना है कि देखो जी राम मोहन राव है इसका, ठीक है, सेबी का जो अभी ईडी नियुक्त किया है, ठीक है। अब सेबी, अब मैं आपको याद करने का थोड़ा तरीका बता देता हूं। सभी, सभी ने अभी किसका नाम जपा था, राम का नाम जपा था, तो अपन वैसे याद रख सकते हैं, ठीक है। अब एडीबी है, एडीबी, अब जैसे कहते हैं ना कि एडीबी अपने क्या काम आता है, विकास करने के काम आता है, ठीक है। अपने देश के लिए तो विकास काम कर रहा है, तो विकासशील नाम है एडीबी का, ईडी जो भी बना है, ठीक है। तो इसी तरह से अपॉइंटमेंट है यहाँ पे, अभी अपन को सारी याद रखनी है। ब्रुसेल्स के अंदर, मतलब बेल्जियम के अंदर, ब्रुसेल्स के अंदर जो अभी अपना एम्बेसडर बना है, तो ब्रुसेल से बी से याद रखना, बी से बालाजी, ठीक है, बालाजी बने, ठीक है। ऐसे ही अपन को क्या है, बीजिंग चीन में जो क्या कहते हैं ना एडवाइजर टाइप में बना है, वो क्या बना है, कल्याण रेवला, कल्याण रेवला, रेवला से याद रखना, रेवला मतलब नेवला, नेवला अपने लिए अभी जो सबसे बड़ी दिक्कत कर रहा है वो क्या दिक्कत कर रहा है अपने लिए, चाइना दिक्कत करता है, ठीक है, बॉर्डर पे, ठीक है। तो एक तरह से नेवले से याद रख लेना, आपको चाइना याद आ जाएगा वहां पे। बस आपको ट्रिक्स बनानी है। अब जैसे इसके अंदर और भी है वो बता देता हूं कि डब्ल्यूटीओ का जो पीएमआई बनाता है तीन साल के लिए, ठीक है, डब्ल्यूटीओ में पीएमआई बनाते हैं तीन साल के लिए, तो वो, वो है सेंथिल पांडियाल, सेंथिल पांडियान, हाँ पांडियन है, सॉरी इसका नाम सेंथिल पांडियन है। और इसी का ही अब जैसे ये है, अब इसी का ही क्या एडवाइजर बनाया हुआ है एक, ठीक है, उनका नाम है तन्नू सिंह है, ठीक है। और ऐसी एडीबी का ईडी इसी का भी एडवाइजर बना रखा है एक, और उनका नाम है ए, स्मिता सारंगी करके नाम है ऐसे, स्मिता सारंगी। ये सब तीन तीन साल के लिए बने हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, तीन तीन साल की अवधि के लिए बने। यदि आपसे क्वेश्चन आ जाए तो आपको बाई चांस गैस वर्क करना हो, जो मैंने अभी तक बताए हैं वो सारे के सारे तीन तीन साल के लिए बने हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और एक आपको जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है अभी, यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक, इसकी फर्स्ट महिला प्रेसिडेंट बनी एक तरह से, अध्यक्ष बनी है जो, ठीक है, जो अध्यक्ष बनी है इसकी, जो फर्स्ट वुमेन है, अभी तक इससे पहले नहीं बनी थी। टोटल ये क्या है, वैसे तो एट्थ नंबर का अध्यक्ष बन रहा है, ठीक है, चेयर, चेयरमैन या चेयरपर्सन जो भी आप ऐसे मान सकते हो। अब वो क्या है कि उसका नाम है, ए, स्पेन की है वो, ठीक है, उसका नाम है नादिया, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये एट्थ नंबर है वैसे तो, और वैसे ये फर्स्ट वुमेन है, अभी तक इससे पहले कोई भी ऐसी वुमेन वगैरह नहीं बनी है, ठीक है। और एक अपन को फाइनेंस कमिश्नर, पहले तो एम एम एन के सिंह था, ठीक है, अब कमीशन, अब जो सिक्सटीथ नंबर के बने हैं वो अरविंद पनगड़िया। ये राइटिंग को इग्नोर कर देना, ठीक है। बस मैं आपको बता रहा हूं कि ये आपको याद रखना है अरविंद पनगड़िया, ये आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, वो याद रख लेना, ठीक है। अभी ये वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एसबीआई का, इसमें ट्वेंटी परसेंट स्टेक एसबीआई जो पेंशन फंड होता है ना उसमें से, ठीक है, 230 करोड़ रुपए है टोटल, वो एग्जैक्ट अमाउंट ये दे रखा है, तो वो आपको बस ऊपर लिखा हुआ है, तो ये आप अंदर से पूरा पढ़ोगे तो ये सारे डिटेल्स आ जाएगी। अभी जैसे रेपो रेट को एकदम, ठीक है, रेपो रेट अब जैसे ये 6.5 परसेंट है, तो आप प्रेजेंट की पढ़ के जाना, और जब ये क्वेश्चन अभी ये जैसे दिसंबर में है तो अभी आपका एग्जाम जैसे एसबीआई है तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ठीक है, तो वो आपको ध्यान रखना है। बस आपको इतना ध्यान ध्यान रखना है कि भाई ये जो रेपो रेट है कितने टाइम से नहीं चेंज, देखो यहाँ पे एक लाइन है, this is the fifth time in a row that the MCP maintain the status quo. तो अब ये पूछ सकता है ये पहले कब चेंज होता है, पहले ये फैब में चेंज हुआ था शायद, तो आप एक बार कंफर्म कर लेना इस चीज को, ठीक है, उस टाइम पे जब वो आई थी। तो आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने लॉन्च किया है फर्स्ट ऐसे ही है, तो ये आपको नॉर्मल सी है। और ये देखो मैंने बहुत बार बताया आपको कि मोस्टली जो पार्टनरशिप होगी वो मास्टर कार्ड के साथ में होगी। यदि आपसे बाई चांस को मैं कुछ पूछ ले, आपको गैस वर्क भी करना हो तो आप मास्टर कार्ड कर देना, आपका क्वेश्चन सही हो जाएगा, ठीक है। जैसे अभी लास्ट कुछ मिनट बचे हैं थर्टी फर्स्ट जैन के, तो उसके बाद में क्या इनके प्राइस हाइक हो जाएंगे टेक्स्ट बुक के। तो जिस भाई बंधु ने नहीं ले रखा हो, पास प्रो जो है वो आपको टू सिक्सटी नाइन में मिल रहा है, जीके भी आप कोड लगा लेना, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। और मोबाइल जितने का भी आपके पास में मौका है, तो जिस भाई बंधु नहीं लिया और 2024 के लिए तैयारी करना चाहता है तो वो ले लेना, क्योंकि आपका प्री निकालने के लिए सबसे जरूरी है टेक्स्ट बुक। अब जैसे देखो बैंक ऑफ इंडिया, इन्होंने नारी शक्ति सेविंग अकाउंट, ठीक है, बस आपको यही याद रखना है कि किसने ये लॉन्च किया था, इतना इसके अंदर और एक्स्ट्रा कुछ नहीं पूछेंगे, सीधा डायरेक्ट ये। अब देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूनावाला हाउसिंग का इनका क्या है, रीब्रांड नेम कर दिया वापिस से, गृहम हाउसिंग फाइनेंस कर दिया है। बाकी इसके अंदर नीचे मैंने पूरे पैसे वगैरह वो लिखे हुए हैं कि भाई किसमें कितना है, तो ये इस टाइप से आईडीएफसी देखो, अब मैंने फिर से आपको बताया था IDFC first bank, LIC card और मास्टर कार्ड। मास्टर कार्ड हर जगह पे आएगा, कुछ भी आप नॉर्मली मैं बता रहा हूँ मोस्टली क्वेश्चन में आप मैंने जितने भी देखे हैं उसके अंदर मास्टर कार्ड का रोल एक अलग ही है, ठीक है। और जैसे अब ये है, ये आपको याद रखना है normal Canara H S B S C life insurance ने alpha health plan, wealth plan, ठीक है। तो वो इसके अंदर एक वो रेलवे वाला और बता देता हूँ, हाँ ये आ, आ गया, Bandhan bank to pension to railway employees. आपको सिर्फ यार एक एक बार आप पढ़ोगे ना, और आप यदि आप नोट्स बनाते हो तो मैं कहता हूँ पंद्रह से बीस क्वेश्चन आपको वैसे ही याद हो जाएंगे। नोट्स का मतलब ऊपर ऊपर की लाइन लिख लो ये एक पेज पे, ताकि, और ये क्या करो जहां पे आप पढ़ते हो उसके सामने स्टडी टेबल के सामने लगा लो, आप रिवाइज बार बार देखोगे ना कि रेलवे पेंशन के लिए ये था, बंधन बैंक कहाँ, ये ये, ऐसे करके आप याद कर सकते हो। अब जैसे इंडस लैंड बैंक है, इसका इंडीज जो इंडीज आया था करके वो मैंने पहले बताया था, फिर वापस इंडस सोलिट्रेट प्रोग्राम आ गया। ऐसे ही रिलायंस का भी है एक यहाँ पे, हाँ रिलायंस हेल्थ इंश्योरेंस का है, तो ये हेल्थ ग्लोबल है। तो ये देखो इस टाइप से क्वेश्चन मोस्टली नहीं बनता, क्योंकि देखो बताऊँ क्या, जहाँ रिलायंस नाम लिखा होगा वो रिलायंस तो पूछेगा नहीं, आपको भी पता होगा, ठीक है। तो वो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब जैसे ये आपको ये ध्यान रखना है कि भाई कितने पैसे इन्वेस्ट किए हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में ट्रेंड्स के अंदर। तो आपको नीचे मैं पूरी लाइन पढ़ के नहीं बता रहा, क्योंकि आप आराम से पढ़ोगे तो एकदम छोट अच्छी एकदम प्यार से वाली लैंग्वेज में दे रखा है, सब कुछ पढ़ोगे आपको याद हो जाएगा, ठीक है। अभी ये देखो ट्रांजेक्शन हुआ है वो 147% इन फाइव ईयर्स, तो ये पूरा का पूरा इन्होंने लोकसभा के अंदर बताया था कि ऐसा ऐसा हुआ, तो वो सारी चीज़ आपको पढ़ लेनी है, ठीक है। और ये देखो मैं अभी बताऊँ, मैं अभी एक, एक करंट अफेयर का क्वेश्चन आया था शायद अड्डा में या फिर ओबी में, ठीक है। उन्होंने पूछा था कि ये सिक्स हो गए हैं टोटल, उन्होंने ऐसे बोला कि ये जो सिक्स्थ है एग्रीगेट पेमेंट एग्रीगेटर, इनमें से कौन सा नहीं है, ठीक है। तो वहां पे फोन पे था आंसर, मेरे को याद है अभी तो, और मैंने उस क्वेश्चन को एक बार के लिए छोड़ दिया था क्योंकि मेरे को ये रिसेंट वाले याद थे, ऊपर वाले याद नहीं थे। तो ये टोटल सिक्स हो चुके हैं, तो ये छः के छः आप नाम याद करके चले जाना, बाई चांस ऐसा क्वेश्चन बन जाए तो अपन आराम से लगा सकें, ठीक है। और ये आपको normal gold sovereign gold bond है, इसके बारे में तो आप पढ़ ही लेना। और बाकी ये रेज मतलब इजी क्वेश्चन है सारे के सारे, ठीक है। ये मैंने सारे दे दिए हैं, ये आप यहाँ से आप आराम से एक एक वीडियो को आराम से देख लेना, ताकि और इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, सबसे बेस्ट चीज़ बता रहा हूँ। यदि आपसे ऐसे दिक्कत हो रही है ना तो आप इनका स्क्रीनशॉट ले लेना, और हर एक एक चीज़ लिखी हुई, ये जो पॉइंट यहाँ पे लगे हुए ना, ये दो तीन मतलब पॉइंट्स हैं इनके, फर्स्ट लाइन होगी, सेकंड हो गया, थर्ड हो गया, तो ये सब में ऐसे दिए होंगे तो वहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा। तो हाँ जैसे ये टूलिप है, इसकी आप यार फुल फॉर्म याद कर लेना भाई यदि है तो, ठीक है, आपको याद हो जाए तो। ये वाली है term and with linked insurance plan वाली, ठीक है। तो ये वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोटक महिंद्रा लाइफ इंश्योरेंस ने किया है टूलिप। तो टूलिप फिर वहां पे जाके दिक्कत हो जाती है क्योंकि वो ये सीधा ही पूछेगा पी का मतलब क्या है, तो पी का मतलब क्या है, यू का मतलब क्या है, तो वो अपन को ध्यान होना चाहिए, ठीक है। एक चीज़ और बताता हूँ, जिन भाई बंधु का I B P S P O हो गया है अपना, तो मेरे तो एग्जाम क्लैश हो गया था, R R B P O का इंटरव्यू तो नहीं दे पाया था मैं, तो जिनको भी जो भी अभी फर्स्ट टाइम दे रहे हैं तो यहाँ GM12 कोड लगा लो, ठीक है। वो ये ट्रिपल नाइन में है, आपको GM12 कोड लगाओगे आपको 12% एडिशनल ऑफ मिल जाएगा। जिस भाई बंधु ने अभी तक इंटरव्यू के लिए जो तैयारी कर रहे हैं, जिन्होंने कभी नहीं दिया, तो आपको क्या मिलेगा, एक तो इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए एक पीडीएफ बंडल मिलेगा, एक स्पेशल इंटरव्यू वीडियो कोर्सेज मिलेंगे, ठीक है, जिसे आपको और ऑनलाइन मॉक देने का, क्योंकि यदि आपको डर निकालना है ना तो आपको मॉक देने ही पड़ेंगे इंटरव्यू वाले, ठीक है, तभी आपको क्या आएगा कि आपको पता लगेगा कि इंटरव्यू और क्वेश्चन किस टाइप से पूछता है, ठीक है। तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, नहीं तो आप वहां पे गाइडली के साइड पे जाके ले सकते हो। डायरेक्ट GM12 code लगाना है आपको, डायरेक्ट 12% ऑफ मिल जाएगा। तो बाकी मैंने सारा कुछ बता दिया है। और ये लास्ट, ये इंडसलैंड बैंक वाला फिर आ चुका है, ई स्वर्णा क्रेडिट कार्ड, ये वाला मेरे को मोक के अंदर 3 से 4 बार मिल गया, अलग अलग मोक में ये क्वेश्चन, ठीक है। अब ओला इलेक्ट्रिक है, इसका ई टू डब्ल्यू, हाँ ई टू डब्ल्यू ऐसे करके कुछ है, वो क्वेश्चन भी इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये अपना आईपीओ फाइल कर रहा है, ये इस चीज़ का ध्यान रखना कि अभी रिसेंट आईपीओ कौन फाइल कर रहा है उसके बारे में ये बहुत, मतलब इसको ऐसे मान लो आप स्टार लगा लो इस क्वेश्चन को, ठीक है। इसके अंदर आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा, थोड़ा सा वो पढ़ लेना। बाकी वर्ल्ड बैंक ने ये किस किस के साथ में क्या है, एडीबी ने किस किस, देखो मेरे को ये क्वेश्चन इसलिए आता नहीं लगता क्योंकि यार ये बहुत ज़्यादा डेटा हो जाता है, ठीक है। अपन याद रखते हैं कई बार 200 राजस्थान को दिए हैं, 100, एक सौ इक्यासी, वो अब तो मेरे को याद नहीं आ रहे, 171, ठीक है, दो सौ बावन, तो ये ऐसे करके बहुत सारे नंबर है। तो ये ऐसे करके सब असम वसाम सबको दे रखे हैं, तो मेरे को लगता नहीं कि ऐसा कुछ क्वेश्चन आएगा, बट फिर भी अपन को तो पढ़ना ही है कि भाई कल को कहीं से कोई क्वेश्चन आ जाए। तो ऐसे है कि जैसे ये बड़े बड़े रेशो 100 वाले हैं तो डायरेक्ट ऐसे आप जब भी इस टाइप के क्वेश्चन याद करो तो आपको एक तरीका बताता हूँ। आपको क्या लिखना है, जैसे 78 फॉर एग्जांपल ले रहे हैं, 78 है, 92 है, तो उनकी नंबरिंग कर लो, 100, 200, एक सौ इकहत्तर, सॉरी एक सौ इकहत्तर है पहले, एक सौ इकहत्तर, फिर एक सौ इक्यासी, फिर दो सौ, दो सौ बारह है तो दो सौ बावन, ठीक है, ऐसे करके 252। फिर याद करो, फिर याद करोगे ना तो आपको एज एज नंबरिंग से याद रह जाएंगे। यदि आपने बीच बीच से याद किए होंगे तो आपको दिक्कत आएगी। तो ये आपके लिए थोड़ा सा होमवर्क टाइप में होता है कि भाई हमें नोट्स ऐसे बनाने हैं, ठीक है। बाकी कोई डाउट हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।